हेलो स्टूडेंट्स, मैं Rohan Sisodiya वेलकम करता हूं आपको गामा चैनल पर। आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे हमारी वोकेबलरी की सीरीज को और देखेंगे Letter Q, R और S, इन सभी के हम मीनिंग देखेंगे एग्जाम्पल्स के साथ और फिर सिनोनिम्स भी हम करते जाएंगे ताकि हमें ध्यान रहे कि इससे रिलेटेड कौन से वर्ड्स हैं। तो चलते हैं हम लोग और करते हैं आज के हमारा सेशन स्टार्ट। तो सबसे पहला हमारा वर्ड है क्विबल। इसका मीनिंग होता है अ स्लाइट ऑब्जेक्शन और क्रिटिसिज्म। किसी भी चीज़ पे अगर आप ऑब्जेक्ट करो या फिर क्रिटिसाइज करो उसको बोलते हैं हम quibble. His weakness is to quibble over trivial things. उसकी कमजोरी है कि वो छोटी-छोटी चीज़ों को ऑब्जेक्ट करता है, उनको क्रिटिसाइज करता है। इसका सिनोनिम है कंप्लेंट। बट क्विबल एक नया वर्ड है जिसको आप ऐड कर सकते हो अपनी वोकेबलरी में। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं रेटिसेंट। रेटिसेंट का मतलब होता है रिजर्व्ड या फिर शाय। एग्जाम्पल देखते हैं, Rimi was extremely reticent about her personal life. तो रिमी जो थी वो काफ़ी रिजर्व थी अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर, कुछ भी शेयर नहीं करती थी पर्सनल लाइफ को लेकर। सिनोनिम है इंट्रोवर्ट। ठीक है, तो शाय और इंट्रोवर्ट काफ़ी मैच कर रहे हैं। और रिजर्व्ड हो आप किसी चीज़ को लेकर, मतलब आप उस चीज़ पे ज़्यादा बात करना पसंद नहीं करते। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वर्ड पर। नेक्स्ट वर्ड है रेड टेप। इसका मीनिंग होता है excessive adherence to official rules and formalities. तो जब भी आप किसी गवर्नमेंट ऑफिस में जाते हो आपने नोटिस किया होगा कि बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, बहुत सारी स्टेप्स होती हैं और आ, काम में काफ़ी डिले होता है और सही तरीके से आपको आपके काम हो नहीं पाते हैं। तो अगली बार आप इस सिचुएशन में फंसो तो आप ये रेड टेप वर्ड ध्यान रख सकते हो। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं। Industrialist were exasperated by the red tape. तो सेंटेंस कह रहा है कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए थे रेड टेप से। तो सेंटेंस कह रहा है कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो गए थे जो रेड टेप था उससे। तो डेफिनेटली अगर इंडस्ट्रियलिस्ट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में जा रहे हैं अप्रूवल के लिए, कॉम्प्लायंस के लिए, तो वो वहाँ पे काफ़ी फॉर्मेलिटीज़ और इन सब में फ्रस्ट्रेट हो रहे थे। तो ये है रेड टेप। इसका सिनोनिम है ब्यूरोक्रेसी। तो जब भी आप ब्यूरोक्रेसी से डील करते हो ये प्रॉब्लम आप फेस करते हो, specially in a country like India. इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है रिडंडेंट। रिडंडेंट का मतलब होता है नॉट और नो लॉन्गर नीडेड और यूजफुल, कोई ऐसी चीज़ जिसकी कोई ज़रूरत नहीं हो, वो सुपरफ्लस हो। एग्जाम्पल देखते हैं, The question has too much redundant detail. तो क्वेश्चन में काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा डिटेल थी, इसका मतलब ये कि उस क्वेश्चन को आप बहुत कम इन्फॉर्मेशन से भी सॉल्व कर सकते थे, बट उसमें कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन थी जो कोई हेल्प नहीं कर रही थी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो सिनोनिम है इसका अननेसेसरी। एक और बहुत अच्छा सिनोनिम है इस वर्ड का, वो है सुपरफ्लस। कोई भी चीज़ extra which is not needed. तो रिडंडेंट वर्ड जो है काफ़ी यूज होता है, आपको पता होना चाहिए। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वर्ड पर, वो है रेजिलिएंट। रेजिलिएंट का मतलब होता है capable of withstanding shock without permanent damage. तो शॉक को झेलने की क्षमता विदाउट डैमेज को हम बोलते हैं रेजिलिएंट। एग्जाम्पल देखते हैं। Portulaca are very resilient to extreme weather. Portulaca एक फ्लावरिंग प्लांट है और ये एक्सट्रीम वेदर को काफ़ी अच्छे से हैंडल कर लेता है, इसलिए हमने यहाँ पे वर्ड यूज़ किया है रेजिलिएंट। सिनोनिम है क्विक टू रिकवर। किसी भी डैमेज या शॉक से जो चीज़ इजीली रिकवर हो जाए विदाउट परमानेंट डैमेज, उसको हम बोलते हैं रेजिलिएंट। इसके बाद है नेक्स्ट वर्ड रेट्रोस्पेक्टिव। रेट्रो का मतलब होता है बैक, हाइंडसाइट, जो चीज़ पहले हो चुकी हो, है ना। तो रेट्रो वर्ड को आप ध्यान रखना। Retro look, retrospective, looking back on और डीलिंग विथ पास्ट इवेंट्स। जैसा भी मैंने बताया, रेट्रोस्पेक्टिव मतलब पीछे जाके किसी चीज को देखना। Example, the process of retrospective review has given positive results. तो अगर आप कोई भी चीज को पीछे जाके देखते हो, रिव्यू करते हो, ठीक है, तो उससे आपको काफी पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलते हैं। और यहाँ पे भी इस सेंटेंस में कहा गया है the process of retrospective review has given positive results. तो ऐसी प्रोसेस जिसमें आपने पीछे जाके चीज़ों को रिव्यू किया हो, एनालाइज किया हो, तो उससे कई चीज़ें निकल के बाहर आती हैं और उससे आपको फिर पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलते हैं। सिनोनिम है बैकडेटेड। नेक्स्ट वर्ड है रिगरस। रिगरस का मतलब होता है extremely thorough and careful. The planes have to undergo rigorous safety checks. तो टेक ऑफ करने से पहले हर प्लेन का काफ़ी ज़्यादा रिगरस सेफ्टी चेक्स होते हैं। बहुत ही ध्यान से और बहुत डिटेल में हर चीज़ों को वेरीफाई किया जाता है ताकि प्लेन क्रैश नहीं हो। तो इसके लिए सही वर्ड है रिगरस। तो इसका सिनोनिम है पंक्टिलियस। उसका मतलब भी होता है अटेंशन टू डिटेल, कोई चीज़ को बहुत ही केयरफुली करना। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वर्ड पर, वो है स्केप्टिक। स्केप्टिक का मतलब होता है one who is always doubting. ऐसा बंदा जो हमेशा डाउट करे, क्वेश्चन करे, शक करे, उसको हम बोलते हैं स्केप्टिक। एग्जाम्पल देखते हैं। Tarun was sceptic about the new party president. तो तरुण जो था वो काफी डाउटफुल था नए पार्टी प्रेसिडेंट को लेकर, उसको ट्रस्ट नहीं आ रहा था नए पार्टी प्रेसिडेंट पर। सिनोनिम है डाउटर।
One who doubts, sceptic word है, ध्यान रखना। ये रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में इस वर्ड को यूज किया जाता है कि टोन ऑफ द पैसेज कैसी थी, स्केप्टिकल थी क्या, तो एक ऑप्शंस में रहता है, तो आपको ये पता होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है स्क्रूपुलस। स्क्रूपुलस का मीनिंग होता है careful, thorough and extremely attentive to details. ये वैसे ही है जैसे भी हमने देखा था rigorous. Kirti was scrupulous in all her business dealings. तो कीर्ति जब भी कोई बिजनेस डीलिंग करती थी तो वो छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखती थी और बहुत ही केयरफुल थी बिजनेस के जो निटी ग्रिटीज होते हैं, माइन्यूट डिटेल्स होते हैं, उनको लेकर। इसका एक और सिनोनिम है मेटिकुलस, जो लेटर एम जब हमने किया था तब भी देखा था और बहुत अच्छा वर्ड है। मेटिकुलस, स्क्रूपुलस, पंक्टुलियस, इन सब के मीनिंग सेम ही है, अटेंशन टू डिटेल और doing things very rigorously, very carefully. फिर नेक्स्ट वर्ड है सॉलिसिट। सॉलिसिट का मतलब होता है to ask someone for money, information और हेल्प। एक प्रकार से मांगना है ना, वो मनी हो, इंफॉर्मेशन हो या फिर हेल्प हो। They were planning to solicit funds from a number of organisations. वो लोग कई सारी ऑर्गेनाइजेशन से फंड्स मांगने का प्लान कर रहे थे। सॉलिसिट मतलब to ask for help, money और इंफॉर्मेशन। सिनोनिम है रिक्वेस्ट, तो सॉलिसिट को आप रिक्वेस्ट से ध्यान रख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है spurious, meaning false and not what it appears to be. मतलब आपको लगे असली है बट वो असली चीज नहीं है, ठीक है। The laptop repair guy installed spurious parts. इसका मतलब क्या है, जो बंदा लैपटॉप रिपेयर कर रहा था उसने ओरिजिनल पार्ट्स ना लगा के नकली पार्ट्स लगा दिए थे जो ऑथेंटिक नहीं थे। तो वर्ड क्या है, स्पूरियस, ध्यान रखना। सिनोनिम है फेक, तो फेक से आप ध्यान रख सकते हो स्पूरियस को। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वर्ड पर, स्टॉन्च। स्टॉन्च का मतलब होता है very loyal and committed in attitude. She is a staunch advocate of free trade. तो कोई बंदी है वो बहुत ज़्यादा लॉयल और कमिटेड है किस थॉट को लेके कि फ्री ट्रेड जो है वो होना चाहिए, वो उसको काफ़ी ज़्यादा एडवोकेट करती है, उसको आगे बढ़ाती है। सिनोनिम है फेथफुल, ठीक है। तो स्टॉन्च फॉलोअर भी होता है, स्टॉन्च फॉलोअर का मतलब भी होता है कोई बहुत ज़्यादा कमिटेड और लॉयल किसी चीज़ को लेके। स्टॉन्च, स्टॉन्च फॉलोअर अगर आप किसी पॉलिटिकल पार्टी के हो तो आप बहुत ज़्यादा कमिटेड हो उस पार्टी के लिए। नेक्स्ट है स्ट्रिंजेंट। स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है स्ट्रिक्ट, काफ़ी मिलते जुलते हैं, तो स्ट्रिक्ट से आप याद रख सकते हो स्ट्रिंजेंट को।
He failed to meet the stringent selection criteria. वो जो स्ट्रिक्ट सिलेक्शन क्राइटेरिया थे उनको मीट नहीं कर पाया। इसका सिनोनिम है एग्जैक्टिंग। एग्जैक्टिंग कोई चीज़ है उसका मतलब है बहुत ज़्यादा डिमांडिंग, बहुत ज़्यादा जिसमें रिक्वायरमेंट हो और चीज़ें आपको फुलफिल करना पड़े। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वर्ड पर, सबसाइड। सबसाइड का मतलब होता है बिकम लेस इंटेंस, वायलेंट और severe. They waited until the flood waters began to subside. किसी भी चीज़ की इंटेंसिटी के कम होने को हम बोलते हैं सबसाइड। तो उन लोगों ने वेट किया कि जो फ्लड वाटर है वो कम हो जाए, है ना, और उसके बाद ही उन्होंने अपनी फर्दर एक्टिविटी करी होगी। इसके सिनोनिम है अबेट और काम। अबेट करने का मतलब भी होता है टू रिड्यूस द इंटेंसिटी और दूसरा काम। चलते हैं नेक्स्ट वर्ड पर, सरमाउंट। सरमाउंट का मतलब होता है ओवरकम अ डिफिकल्टी और obstacle. They were determined to surmount all problems. तो उन लोगों ने दृढ़ निश्चय कर लिया था कि कोई भी प्रॉब्लम आएगी वो उसको ओवरकम कर लेंगे। ये इसका मीनिंग है। अच्छा वर्ड है सरमाउंट। सिनोनिम है कॉन्कर करना, जीतना, ओवरकम करना किसी भी बाधा को, ऑब्स्टिकल को। तो इसी के साथ हमने Q, R और S लेटर के वर्ड्स देख लिए और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, ये तो आपको आना ही आना चाहिए, ठीक है। तो इनको आप बार-बार करना, रिवाइज करना और लगे तो लिख के कर लेना। और जनरली वर्ड्स को याद रखने का सबसे बढ़िया तरीका ये है कि आप उन वर्ड्स को उन पर्टिकुलर सिचुएशन में यूज़ करो। ऐसा करने पर आप उसको भूलते नहीं हो। तो किसी भी वर्ड को अगर आप किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में यूज़ करना सीख गए या करने लग गए तो आप काफ़ी अच्छे से उस वर्ड को रिटेन कर पाओगे और सही टाइम पे रिकॉल कर लोगे। तो इसी के साथ आज का वीडियो एंड करते हैं। कमेंट सेक्शन में बताना अगर आपको कोई डाउट हो और वीडियो कैसा लगे। Thank you.
तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट आपको मिलता रहे जो हेल्प करे आपको आपकी Exam Prep में, तो सर्कल में जो गामा का लोगो दिख रहा है उसको क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.